आप सबका एक बार फिर से स्वागत है Codon Biology के इस स्पेशल प्रोग्राम में, बायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी में अब नो डाउट के। तो आज हम बात करने वाले हैं आपने जो सवाल पूछे हैं कमेंट में उसके बारे में। एक सवाल था कि 10 ग्राम ऑफ CaCO3 में कैसे नंबर ऑफ प्रोटॉन निकालेंगे। तो ये खैर केमिस्ट्री की बात है। तो सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि एक एटम में अगर कोई चार्ज नहीं है, अगर उस एटम के ऊपर कोई चार्ज नहीं है तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बराबर होते हैं नंबर ऑफ प्रोटॉन के, और ऑलमोस्ट सेम होता है अगर उसका आइसोटोप्स नहीं है नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स के। यानी कि एक एटम में तीन चीज़ें होती हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को हम लोग कहते हैं atomic number. Number of proton and neutron को मिलाते हैं तो इसको हम लोग कहते हैं एटॉमिक मास। ये क्लियर हो गया। यानी कि अगर हम लोगों को एटॉमिक नंबर पता है तो हम लोग नंबर ऑफ प्रोटॉन भी निकाल सकते हैं। अब समझिए, हमने आपको पिछले क्लास में बताया था कि अगर इस तरह का कोई भी क्वेश्चन हो तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, नंबर ऑफ मोल्स निकालते हैं, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि एक मोल्स में six point zero two three into power twenty three particle या एटम होते हैं। तो अब आपको निकालना ये है सबसे पहले कि 10 ग्राम ऑफ CaCO3 में कितने नंबर ऑफ मोल्स मौजूद हैं। तो नंबर ऑफ मोल्स निकालने के लिए हमने आपको क्या बताया था, नंबर ऑफ मोल्स बराबर गिवन मास बटे मॉलिक्यूलर मास या फार्मूला मास। तो CaCO3 में फार्मूला मास लगेगा। तो गिवन मास कितना है, 10 ग्राम, और CaCO3 में इसका फार्मूला मास क्या होगा, मास हो गया इसका 40, कार्बन का होता है 6, मास हो गया 12, इसका एटॉमिक नंबर होता है 8, यानी कि इसका मास है 16, लेकिन यहाँ 3 एटम है इसके, तो 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा 48, 12 एंड 40 कितना हो गया 60, 40, 100। 100 ग्राम इसका मॉलिक्यूलर मास होता है, यानी कि 10 बाय 100, तो ये कितना हो गया 0.1 मोल। अब हम लोग समझ गए कि 0.1 मोल का CaCO3 आपको दिया हुआ है। चलिए अब दूसरा बात आपको बताते हैं। सबसे पहले ये समझना है कि एक मोल CaCO3 में नंबर ऑफ एटम कितना होंगे, जब नंबर ऑफ एटम पता चल जाएगा तो हम लोग निकालेंगे, फिर नंबर ऑफ प्रोटॉन निकालेंगे। तो नंबर ऑफ एटम निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग जानते हैं कि one mole C A C O three में नंबर ऑफ एटम कितना होता है, six point zero two three into ten power twenty three. ये होता है नंबर ऑफ एटम एक मोल C A C O three में। तो हमारे पास कितना मोल है, पॉइंट वन मोल। तो point one mole C A C O three में कितना होगा, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो point one into six point zero two three into ten power twenty three, इतना हो गया हमारे पास नंबर ऑफ एटम। अब हम लोग निकालेंगे कि एक C A C O three formula में कितने प्रोटॉन हैं। तो प्रोटॉन निकालना होगा तो हम लोग जानते हैं कि ये बराबर होता है किसके, इलेक्ट्रॉन के। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालेंगे यानी कि एटॉमिक नंबर। तो कैल्शियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, ट्वेंटी, कार्बन का एटॉमिक नंबर सिक्स, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर यानी कि यहाँ पे तीन है तो ट्वेंटी फोर। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना हो गया, फिफ्टी, यानी कि नंबर ऑफ प्रोटॉन कितना हो गया, फिफ्टी। तो एक formula C A C O three में यानी कि एक atom C A C O three पूरे में कितना प्रोटॉन है, पचास प्रोटॉन है। हमारे पास पॉइंट वन मोल था और उसमें कितना एटम था सी ए सी ओ थ्री का, इतना। तो इसमें हम लोग फिफ्टी से अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये निकल जाएगा। एक सी ए सी ओ थ्री में एटम में अगर फिफ्टी प्रोटॉन है तो इतना सी ए सी ओ थ्री के एटम में कितना नंबर ऑफ प्रोटॉन होंगे, कितना हो गया, यानी कि ये हो गया, ये ज़ीरो इस पॉइंट से कट जाएगा, सिक्स फाइव या thirty into ten power twenty three यानी कि three into ten power twenty four, ये होगा इसका आंसर। शॉर्ट समरी बताते हैं कि फाइनली हमने उसमें क्या किया। सबसे पहले दिया हुआ है कि ten gram of C A C O three आपके पास अवेलेबल है। तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे कि ten gram C O C O three में नंबर ऑफ मोल कितने हैं सी ए सी ओ थ्री का। तो कितना निकला था, पॉइंट वन इतना मोल आ गया। अब हम लोग जानते हैं एक मोल CaCO3 में कितने पार्टिकल, एटम या मॉलिक्यूल होता है, पिछले क्लास में हम लोगों ने बात किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूँ, आप उसको चेक कर लें। तो एक मोल CaCO3 में six point zero two three into ten power twenty three atom मौजूद हैं, इतना हम लोग जान गए। अब आपको ये निकालना है कि पॉइंट वन मोल में कितने एटम हुए, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे six point zero two three and ten power twenty three into point one. ये हो गया आपके पास नंबर ऑफ मोल जो आपको दिया गया है उसमें कितना एटम है टोटल, ये आपके पास हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, फॉर्मूला पर आएंगे कि एक फार्मूला यूनिट में इसी का हम लोग कह सकते हैं कि इतना हमारे पास फार्मूला यूनिट है। तो एक फार्मूला यूनिट में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो पूरे CaCO3 का नंबर ऑफ एटॉमिक नंबर को जोड़ेंगे हम लोग। तो हम लोग सभी का एटॉमिक नंबर यानी कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हम लोग निकाल रहे हैं। कैल्शियम का हो गया ट्वेंटी, कार्बन का सिक्स और ऑक्सीजन का चूँकि तीन है तो एक का आठ होता है, तो इसको तीन से मल्टीप्लाई करेंगे, ये सभी मिलके फिफ्टी हो गया। तो गौर करने वाला बात यह भी है, एक फार्मूला यूनिट या एक एटम CaCO3 में फिफ्टी प्रोटॉन मौजूद हैं, क्योंकि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बराबर होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन की, क्योंकि इस पर कोई चार्ज नहीं है। एक में इतना हुआ, आपके पास टोटल कितने पार्टिकल हैं, six point zero two three into power twenty three into point one. इसको अगर इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और कह सकते हैं हम लोग नंबर ऑफ प्रोटॉन निकल जाएगा ten gram of CaCO3। ये हम लोगों ने किया है। क्वेश्चन है कि पैम या ब्लोसम से जो क्वेश्चन आता है बायोइन्फॉर्मेटिक्स का, जैसे पैम टू फिफ्टी का या ब्लोसम सिक्सटी का, इसका कॉन्सेप्ट अगला एमएलपी जब आएगा तो मैंने इस पर एक बेहतर लेक्चर डिज़ाइन किया है जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी हैं सोलह से लेकर उन्नीस तक का, और इसका कॉन्सेप्ट भी है, तो वो आपको मिल जाएगा। और बैकग्राउंड म्यूजिक मैं इसलिए देता हूँ कि लंबा क्लास हो जाता है आधे घंटे का, तो आप लोग बोर फील ना करें, इसलिए मैं Test Series के बैकग्राउंड में म्यूजिक डाल देता हूँ। अगर इससे आप डिस्टर्ब होते हैं तो इसमें म्यूजिक नहीं डालेंगे, आप ही के लिए तो दिया जाता है।
अब एक और क्वेश्चन है डीबीटी 2015 का, ऐसे 16 के बाद सिलेबस चेंज हो गया था। A genotype A A B B, two gene are linked in cis. तो ये सिस और ट्रांस का लिंकेज क्या है? सिस और ट्रांस कहते हैं हम लोग, जैसे कि ये मान लीजिए क्रोमोसोम है, अगर यहाँ ए है बी है ए है बी है, इसको हम लोग कहते हैं सिस अरेंजमेंट, यानी कि दोनों डोमिनेंट सेम क्रोमोसोम पर अवेलेबल है। अगर यही ऐसा रहे तो इसको हम लोग कहते हैं ट्रांस अरेंजमेंट। तो ये कह रहा है कि सिस अरेंजमेंट में है और ये दोनों के बीच की दूरी कितना है, 5 सेंटीमॉर्गन। तो 5 सेंटीमॉर्गन कहने का मतलब क्या हो गया? और इसके बाद है what percentage of gamete will have the genotypic A B. इसमें कितना ऐसी बात है जिस पे आपको ध्यान देना है। सबसे पहला बात कि 5 सेंटीमॉर्गन क्या होता है। डिस्टेंस जो होता है जीन का वो बताता है कि कितना परसेंट रिकॉम्बिनेशन है उसमें, यानी कि क्रॉसिंग ओवर का जो रिजल्ट होगा, क्रॉसिंग ओवर के बाद जो रिजल्ट होगा उसमें कितना परसेंट रिकम्बाइंड करेगा या रिकॉम्बिनेशन होगा, वही आपका डिस्टेंस है। 5 सेंटीमॉर्गन कहने का मतलब है कि इन दोनों के बीच का कितना है क्रॉसिंग ओवर, 5% का। इसलिए कहा गया कि लिंक्ड है ये दोनों, कितना 5 सेंटीमॉर्गन से लिंक्ड है। आप जानते हैं कि क्रॉसिंग ओवर और लिंकेज का क्या है, जैसे कि जितना दूर में रहेगा जीन, ये यहाँ पर है बी यहाँ पर, उतना ज़्यादा उसका परसेंटेज रिकॉम्बिनेशन का बढ़ जाएगा, मतलब उतना तेज़ी से वो रिकम्बाइंड होगा, क्रॉसिंग ओवर में नया अरेंजमेंट बनाएगा। और जितना नज़दीक होगा उतना कम क्रॉसिंग ओवर होगा और उतना कम उसमें रिकॉम्बिनेशन के चांसेस होंगे, यानी कि काफ़ी क्लोज है दोनों। इसका मतलब उसके बीच में जो क्रॉसिंग ओवर के बाद रिकॉम्बिनेशन होगा वो सिर्फ 5% के होंगे। यानी कि जब इसका गैमिट बनेगा तो ये सीस में है तो कैसा है, ऐसा है, यानी कि ये दोनों क्या है, पेरेंटल है। और जो नया गैमिट बनेगा जैसे कि ए बी या ए बी, ये क्या होगा, रिकम्बाइंड होगा। और जो पेरेंटल टाइप है जैसे कि ए बी या ए बी, ये पेरेंटल टाइप गैमिट होंगे। तो 5 सेंटीमॉर्गन अपार्ट है, इसका मतलब है कि इन दोनों के बीच में जो रिकॉम्बिनेंट होगा जो रिकॉम्बिनेशन का रिजल्ट होगा, ये दोनों जो गैमीट बनेंगे वो सिर्फ 5% होंगे, और पेरेंटल गैमीट जो होगा capital A capital B small A small B, ये 95% होगा। अब इस 95% के पेरेंटल में से 47.5% कैपिटल ए कैपिटल बी होगा और 47.5% स्मॉल ए स्मॉल बी होगा। तो इसमें इसका आंसर कौन सा होगा? ये 47.5%, क्योंकि ये पेरेंटल टाइप आपसे पूछ रहा है। आई होप कि आप समझ गए होंगे। मैं कोशिश करूंगा कुछ जेनेटिक्स से भी क्वेश्चन को लाने का। पहले Codon Biology पे एमएलपी चलता था, मॉर्निंग लर्निंग प्रोग्राम, सुबह छः बजे, जो मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे और फ्राइडे को आता है। एक्चुअली कल मंडे है लेकिन कल नहीं आ पाएगा क्योंकि मैं कहीं बाहर जा रहा हूँ, जर्नी में हूँ, तो कल लाइव क्लास में नहीं ले सकता। तो ट्यूसडे वेडनेसडे थर्सडे और फ्राइडे को इस सप्ताह आएगा, चारों दिन। अब आईसीएमआर के लिए इवनिंग लर्निंग प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं जो कि रात दस बजे आएगा और वो कम्प्लीटली डेडिकेटेड होगा आईसीएमआर के लिए। और एक और ख़ास बात आपको बतानी है कि बायोटेरा टेस्ट सर्विसेज में ICMR test series का नोटिफिकेशन आ गया है, यानी कि आईसीएमआर का Test Series शुरू हो गया है। सिर्फ दस दिन बचे हैं हमारे पास, यानी कि दस दिन में पाँच टेस्ट कराने वाले हैं। ये test series Biotera test services Codon Biology और एनसीआईबीबी के कोलाबोरेशन से होता है। इसमें अलग-अलग तरह के पैकेज हैं, अलग-अलग तरह के ऑफर हैं। तो आपको जैसा सुविधा हो, अगर लगता है कि आपका सेक्शन ए कमज़ोर है या इसमें Test Series लेना है तो सिर्फ सेक्शन ए का भी Test Series अवेलेबल है। और अगर होल पैकेज लेना है, section A B complete revision complete package, तो उसके लिए भी ऑप्शन अवेलेबल है। तो वो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, आप जल्दी से जाइए चेक कीजिए और अपने सुटेबिलिटी के आधार पर Test Series ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much for watching the video. अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप फेसबुक पर हैं तो पेज को लाइक कीजिए और अगर वेबसाइट पर हैं तो वेबसाइट को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching the video.